Hey guys, welcome to being teacher. मैं Ankita Awasthi इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ b.ed 2nd year का जो पेपर नंबर 4th है गाइडेंस एवं Counselling, उनसे रिलेटेड जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट objective questions हैं उनके बारे में। जो ये हमारे क्वेश्चंस हैं ये दोनों ही लैंग्वेज में हैं, हिंदी और इंग्लिश। तो ना ही अब हिंदी स्टूडेंट्स को दिक्कत होगी और ना ही इंग्लिश स्टूडेंट्स को, क्योंकि काफ़ी लोग बोल रहे थे कि इंग्लिश में क्वेश्चंस बताइए, हिंदी में समझ नहीं आ रहा है और कहीं भी कंटेंट मिल नहीं रहा है। तो हाँ, बहुत ही कम लोग इंग्लिश में प्रोवाइड कराते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, आप लोग पढ़िएगा। अगर आपके दोस्तों को भी इंग्लिश वीडियो की ज़रूरत है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को उन तक ज़रूर से पहुँचाइएगा, उनको ज़रूर से शेयर करिएगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है, इंग्लिश हिंदी में आपको सही लगता है, तो आप लोग प्लीज़ फीडबैक आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो आपको आगे और भी, अ, वीडियोस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। ठीक है, तो इसकी जो PDF फाइल है वो हमारे TELEGRAM के लिंक पे अपडेट हो जाएगी। जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको कुछ चैट के थ्रू पूछना है स्टडी से रिलेटेड तो आप इंस्टाग्राम का पेज इसमें मेंशन कर दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर मैसेज भी कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन बोला गया है, अनुवर्ती सेवाओं को निर्देशन परिवार का सौतेला पुत्र किसने कहा है, स्टेपसन किसने कहा है? Who said to the follow service the stepson of guidance family? Johns ने, स्मिथ ने, या फिर मायर ने, या फिर प्रॉक्टर ने। तो इसमें करेक्ट आंसर है मायर ने। मायर ने अ-, अनुवर्ती सेवाएं जो हैं इनको निर्देशन परिवार का स्टेपसन मतलब सौतेला पुत्र कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो निर्देशन है, निर्देशन प्रक्रिया के प्रमुख अंग माने जाते हैं, is considered as the main part of guidance process. कौन सा ऐसा इसमें ऑप्शन है जो considered as a main part of guidance process? मूल्यांकन है, समायोजन है, नवीनीकरण है, या फिर ऑल ऑफ द अबव, मतलब एवोल्यूशन, एडजस्टमेंट या फिर नॉवेल्टी या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर आपको लिखा ही हुआ है ऑल ऑफ द अबव। मूल्यांकन, समायोजन और नवीनीकरण जो है ये निर्देशन प्रक्रिया के प्रमुख अंग माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशन परिवार का सौतेला पुत्र निम्न में से किसे कहा जाता है? अभी मैंने आपको ऊपर ये चीज़ बताई है। Which of the following is known as the stepson of guidance family. इसमें लिखा हुआ है एनेक्डोटल रिकॉर्ड, दूसरा लिखा हुआ है फॉलो अप सर्विस, तीसरा लिखा हुआ है प्लेसमेंट सर्विस और चौथा लिखा हुआ है इंफॉर्मेशन सर्विस। तो इसका करेक्ट आंसर है फॉलो अप सर्विस, अनुवर्ती सेवाएं। जो अनुवर्ती सेवाएं हैं इन्हीं को सौतेला पुत्र किसने कहा? मायर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो अनुवर्ती सेवा है उसके बारे में। जो अनुवर्ती सेवा होती है, अनुवर्ती सेवाएं निर्देशन के साथ चलने वाली क्रियाएं हैं। इसके अंतर्गत जो गाइड सिर्फ क्लाइंट हैं इनको निर्देश देखकर ही नहीं छोड़ देते, बल्कि ये भी पता लगाया जाता है कि दिए गए निर्देशन पाकर क्लाइंट जो है वो कहाँ तक सफल हुआ है। तो ये हैं अनुवर्ती सेवाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, जो पेटरसन है इनके अनुसार जो निर्देशन है उसको कितने प्रकार में बांटा गया है? How many type of guidance are there according to Peterson? 2, 3, 4 या फिर 5। तो इसका करेक्ट आंसर है 5।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ जी, ये पांच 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 जो इसमें गाइडेंस के प्रोसेस टाइप्स बताए गए हैं ये कौन-कौन से हैं ये भी समझ लीजिएगा। पहला है शैक्षिक निर्देशन, दूसरा है व्यावसायिक निर्देशन, तीसरा है व्यक्तिगत निर्देशन, चौथा है स्वास्थ्य संबंधी निर्देशन एंड पांचवा है आर्थिक निर्देशन। तो ये पांच टाइप्स हैं गाइडेंस के, आप याद रखिएगा पैटरसन के अनुसार इन्होंने इतने पांच टाइप दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who has use the term vocational guidance, मतलब व्यावसायिक निर्देशन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो जो फ्रैंक पार्सन्स हैं इन्होंने ही वोकेशनल गाइडेंस का सबसे पहले प्रयोग किया था। फर्स्ट नंबर इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर बढ़ते हैं, संकलित आलेख पत्र शब्द का प्रयोग किस वर्ष शुरू हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखिएगा। जो कम्युलेटिव रिकॉर्ड है ये has been started to use 1940, 1930, 1945 या 1950। तो इसका करेक्ट आंसर है 1930। 1930 में संकलित आलेख पत्र शब्द का प्रयोग किया गया था। सेवन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि संकलित आलेख पत्र में व्यक्तिगत छात्र के मूल्यांकन से संबंधित सूचनाओं का आलेख होता है। सामान्यतया ये सूचनाएं एक जगह पर लिखकर एक ही साथ पर लिखी, एक ही स्थान पर लिखी रखी जाती हैं। ये कथन किसका है? जो ये स्टेटमेंट दिया गया है, ये स्टेटमेंट पूछा गया है कि हुज स्टेटमेंट इन दिस, मतलब लिखा हुआ है इंग्लिश में कि the communicative record is defined as a record of information concerned with appraisal of the individual pupil usually kept in one place. तो ये स्टेटमेंट किसके द्वारा दिया गया है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर लिखा हुआ है W D Allen. W D Allen ने इस स्टेटमेंट को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संकलित आलेख पत्र के कितने टाइप्स हैं? संकलित आलेख पत्र के थ्री टाइप्स हैं। कौन कौन से? एक लेखा पत्र, पैकेट या परत फोल्डर और संचयी फोल्डर। संचयी फोल्डर मतलब कम्युनिकेटिव फोल्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिर्देशात्मक परामर्श के जन्मदाता माने जाते हैं। जो हमारा डायरेक्टिव Counselling है उसके फादर पूछा गया है कि father of non directive counselling अनिर्देशात्मक है। ओके, डायरेक्टिव Counselling बोलते हैं निर्देशात्मक और अनिर्देशात्मक नॉन डायरेक्टिव Counselling. ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है कार्ल रॉजर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशात्मक और निर्देशात्मक परामर्श का मिश्रित स्वरूप क्या कहलाता है? What is the mixed form of directive and non directive counselling called? संग्रही परामर्श, समन्वित परामर्श, इलेक्टिव परामर्श या फिर इलेक्टिव परामर्श, परामर्श या फिर उपयुक्त सभी। तो ये तीनों ही करेक्ट आंसर है, मतलब ऑल ऑफ द अबव जो है ये मिक्स्ड फॉर्म है किसके? निर्देशात्मक और निर्देशात्मक परामर्श के, डायरेक्टिव और नॉन डायरेक्टिव परामर्श के। यहाँ पे अनिर्देशात्मक कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 11 नंबर है कि भारत में निर्देशन से परिचित कराने का श्रेय किसे जाता है? Who introduce the term guidance in India at first? Shri Sohanlal, K G Saidin, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तो इन दोनों को भारत में निर्देशन से परिचित कराने का श्रेय जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशन आंदोलन का जन्म स्थान माना जाता है। Which is considered as the birth place of the guidance movement. तो ये निर्देशन आंदोलन जो है, गाइडेंस मूवमेंट जो मूवमेंट है, इसका बर्थ प्लेस पूछा गया है, तो इसका बर्थ प्लेस माना जाता है अमेरिका को। थर्टीन नंबर क्वेश्चन इज कि शैक्षिक एवं व्यवसायिक निर्देशन नामक पुस्तक किसकी रचना है? Who has written the book educational and vocational guidance? जो प्रॉक्टर हैं इन्होंने ही इस बुक की रचना की थी। मतलब शैक्षिक और व्यवसायिक निर्देशन मतलब एजुकेशनल और वोकेशनल गाइडेंस जो बुक है ये किसकी रचना है? प्रॉक्टर की। प्रॉक्टर ने इसकी रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मकथा निर्देशन एवं परामर्श हेतु सूचना एकत्रित करने की किस प्रकार की विधि है? Autobiography is considered as which type of method of collecting information for guidance and counselling? मानकीकृत विधि मतलब स्टैंडर्डाइज्ड मेथड या फिर नॉन स्टैंडर्डाइज्ड मेथड मतलब कि मानकीकृत सॉरी अमानकीकृत विधि या फिर तकनीक विधि मतलब टेक्निकल मेथड, उपरोक्त में से कोई नहीं मतलब नन ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर है नॉन स्टैंडर्डाइज्ड मेथड मतलब अमानकीकृत विधि। तो ये जो विधि है ये आत्मकथा निर्देशन और परामर्श हेतु सूचना एकत्रित करने की एक मेथड है या फिर विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है father of guidance and counselling, जो हमारा चैप्टर है उसके फादर पूछे गए हैं, तो उसके फादर हैं फ्रैंक पर्सन्स। कौन है? Frank Parsons. Next question is, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानकीकृत या प्रमाणीकृत परीक्षण विधि नहीं है? Which of the following is not a standardised method of test? बुद्धि परीक्षण मतलब इंटेलिजेंस टेस्ट या फिर एटीट्यूड टेस्ट या फिर पर्सनालिटी टेस्ट या फिर प्रविधि मतलब क्वेश्चनरी टेक्निक। तो इसका करेक्ट आंसर आपको पता ही है, क्वेश्चनरी टेक्निक, प्रश्नावली। जो प्रश्नावली है ये एक मानकीकृत या प्रमाणीकृत परी, परीक्षण विधि नहीं है। समझ में आ गया? नॉट पूछा गया है तब आप कंफ्यूज मत होइएगा, नॉट पूछा गया है इसीलिए प्रविधि है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन निर्देशन का एक सिद्धांत है? प्रिंसिपल पूछा गया है गाइडेंस का। Which of the following is a principle of guidance? निर्देशन सभी के लिए मतलब गाइडेंस फॉर ऑल पीपल, Guidance must be considered, uh, sorry concerned with all areas, guidance is a life long process या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है पहला गाइडेंस फॉर ऑल पीपल्स, बिल्कुल सही है, जो निर्देशन है ये सभी के लिए है। फिर लिखा हुआ है guidance must be concern with all areas, ये भी सही है, संबंध मतलब सभी क्षेत्र से ये संबंधित प्रक्रिया है। फिर लिखा हुआ है जो गाइडेंस है ये जीवन पर्यंत प्रक्रिया है, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रो एंड क्रो ने निर्देशन के कितने सिद्धांतों की चर्चा की है? How many principles of guidance Crow and Crow have discussed. Sorry, actually आपके लिए कंटेंट ढूंढना फिर उसके बाद वीडियो बनाना बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि ये भी एक एग्ज़ाम की डेट, एक तो एग्ज़ाम की डेट बहुत लेट में बताई गई है और जो एग्ज़ाम डेट है वो बहुत नज़दीक भी है। तो मैं सोच रही हूँ बस आपका कहीं से क्वेश्चन छूटे ना, बस एक भी क्वेश्चन कहीं से ना छूटे। मैं सोचती हूँ जो हमने लेक्चर्स दिए हैं उन लेक्चर्स के, अ, लेक्चर से आपके क्वेश्चंस पुटअप किए जाएं एग्जाम में, और अगर पुटअप हों तो प्लीज़ आप बताइएगा ज़रूर से, ओके, हमें अच्छा लगेगा। नेक्स्ट है क्रो एंड क्रो के निर्देशन के कितने सिद्धांतों की चर्चा की है, मतलब how many principle of guidance Crow and Crow have discussed. तो जो चौदह, अ, सिद्धांत हैं, इन चौदह सिद्धांतों को, सॉरी, क्रो एंड क्रो जो हैं इन्होंने निर्देशन के चौदह सिद्धांतों की चर्चा की है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है, निर्देशन के अंतर्गत वे सभी ग्रह आ जाते हैं जो व्यक्ति को आत्मज्ञान में सहायक होते हैं। ये स्टेटमेंट पूछा गया है किसका है? Guidance is all those activities which promote individual self realization, whose statement is this. तो ये जो टेक्सलर हैं, टेक्सलर ने ही इस स्टेटमेंट को दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर की प्रकृति के आधार पर परामर्श के मुख्य रूप से कितने प्रकार हैं? On the basis of nature how many type of counselling are there. किसके आधार पर? प्रकृति के आधार पर। किसके टाइप्स पूछे गए हैं मुख्य रूप से, किसके टाइप्स पूछे गए हैं? Counselling मतलब परामर्श के। तो इसके टाइप तीन प्रकार के हैं। ओके, तीन प्रकार के कौन कौन से टाइप हैं ये भी आप एक बार पढ़ लीजिए। Directive counselling, non directive counselling, elective counselling and खत्म, थ्री ही थे। ओके, अब मैं आगे जो बताने वाली हूँ वो प्योर इंग्लिश में है, बट आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, उसको मैं हिंदी में डिस्क्राइब करूँगी, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। अगर हि-, जो हिंदी वाले हैं अगर उनको दिक्कत होती है तो मैं उन हिंदी में भी प्रोवाइड कराऊंगी, मतलब हिंदी में भी बोलूँगी, बट लिखा उसमें इंग्लिश में होगा, लेकिन सब कुछ मैं हिंदी में ही आपको समझाऊंगी, किसी में भी आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। ठीक है, तो वीडियो देखिएगा ज़रूर आगे भी। तो देखिए जो ये हमारे क्वेश्चंस हैं ये सारे ही इंग्लिश में हैं, आप परेशान मत होइएगा, मैं आपको हिंदी में भी इनका मीन्स बताऊंगी।
क्वेश्चन पूछा गया है कि guidance can be called a process because, जो गाइडेंस है उसको आप प्रोसेस क्यों बोलते हैं, प्रोसेस प्रक्रिया क्यों बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो गाइडेंस है ये पहले आपकी प्रॉब्लम को समझता है, डिफाइन करता है, फिर एक गोल को सेट करता है, उसके बाद फिर क्या होता है, उसके बाद ये सब करने के बाद वो एक फाइनल गोल पर पहुंच जाता है। तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से इसको हम प्रोसेस बोलते हैं, प्रक्रिया बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यहाँ पे भी आंसर लिखा हुआ है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है principles of guidance provide the, जो हमें प्रिंसिपल हैं गाइडेंस के वो हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, कौन सी चीज़ प्रोवाइड करते हैं। पहला लिखा हुआ है psychological framework for organising guidance activities, दूसरा लिखा हुआ है सोशियोलॉजिकल, तीसरा लिखा हुआ है फिलोसॉफिकल या फिर पॉलिटिकल फ्रेमवर्क। तो जो हमें प्रिंसिपल ऑफ गाइडेंस है ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, philosophical framework for organising guidance activities. C number इसका करेक्ट आंसर है। ये जो है ये आपको फिलोसफिकल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करते हैं जिससे आप क्या कर सकें, जिससे आप गाइडेंस एक्टिविटीज़ जो हैं उनको ऑर्गेनाइज कर पाएँ। ओके, तो यहाँ पे भी करेक्ट आंसर लिखा हुआ है philosophical framework for organising guidance activities. Third number question पूछा गया है कि state which of the following statements is not true. क्या बोला गया है, not true with respect to the principle of guidance. इसमें बोला गया है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है गाइडेंस के प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। पहला लिखा हुआ है कि guidance is a life long process, तो बिल्कुल सही है कि जो हमारा प्रिंसिपल होता है वे लाइफ लॉन्ग होते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा लिखा हुआ है कि guidance can take the help of test for effectiveness, जो गाइडेंस है उनके जो टेस्ट होते हैं वे आपको बताते हैं कि गाइडेंस जो है वो आपके लिए कितना इफेक्टिव है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तीसरा लिखा हुआ है कि there is no scope for individual differences in guidance. यहाँ पे नो लिखा हुआ है और यहाँ पे नॉट ट्रू पूछा गया है। ये बोल रहा है कि बिल्कुल स्कोप, यहाँ पे बोला जा रहा है कि स्कोप नहीं है, है ना, बट ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल स्कोप है इंडिविजुअल डिफरेंस का, क्योंकि हर बच्चा सिमिलर नहीं हो सकता ना, उसको जानना गाइडेंस का एक स्कोप होता है। तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर, क्योंकि इसमें क्या पूछ रहा है, नॉट ट्रू। ये इसका करेक्ट आंसर है कि there is no scope for individual difference in guidance. And चौथा क्या लिखा हुआ है, guidance is a generalise and specialise process, तो ये भी इसका करेक्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C number. Fourth number question है according to Ginzberg theory during the fantasy stage, मतलब यहाँ पे पूछा गया है जिन्सबर्ग थ्योरी के बारे में। तो इसमें पहला लिखा हुआ है children primarily engage in playful act and simulating occupation, मतलब जो बच्चे हैं वो क्या होते हैं, जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो अपना कोई प्लेफुल एक्ट करते हैं, जैसे कि कुछ बॉयज़ होते हैं जो डॉक्टर डॉक्टर खेलते हैं, गर्ल्स होती हैं अपना कुकू कुकू पकाना, मतलब कि जो किचन वाला काम होता है वो गेम खेलती हैं। तो कुछ ऐसे प्लेफुल एक्ट्स वो खेलते हैं, तो उनके अंदर फिर उनका जो ऑक्यूपेशन होता है वो डिसाइड हो जाता है। जैसे कि अगर आप देख रहे हैं तो क्या क्या बोलते हैं कि हाँ इस बच्चे को इस चीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो क्या पता ये आगे ऐसा बन सकता है, मतलब सोचा जाता है ना कि उसका एक बार फ्यूचर के लिए दिमाग में चीज़ें ज़रूर आती हैं, है ना। तो वही इसमें बोला गया है, एक फैंटेसी स्टेज उसकी बन जाती है। तो वही इसमें जो थ्योरी बोली गई है वो थ्योरी पूछा जा रहा है कि इस थ्योरी में क्या बोला गया है। तो इस थ्योरी में बोला गया है जो इसका करेक्ट आंसर लिखा हुआ है ए नंबर वो, मतलब childrens primarily engage in playful act and simulating occupations, जो उनका किसी भी प्लेफुल एक्ट में अपना वो लग जाते हैं, फिर उसके बाद उसी को देख करके उनका जो ऑक्यूपेशन होता है वो डिसाइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर है कि in which stage of Ginzberg theory of vocational choice are adolescence children able to better focus on and recognise work requirement. इसमें बोला गया है जो हमारी वोकेशनल चॉइसेस होती हैं वो क्या होती हैं चॉइसेस, और आ, मतलब उसमें यही चीज़ पूछी गई है कि जो इसमें वोकेशनल चॉइसेस हैं वो कौन-कौन सी होती, किस तरह की चॉइसेस होती हैं, और वो जो चॉइसेस होती हैं वही सारी चीज़ें वो किस स्टेज में बोली गई हैं। यहाँ पे स्टेज पूछा जा रहा है कि जिन्सबर्ग थ्योरी की कौन सी ऐसी स्टेज है जिसमें वोकेशनल चॉइसेस के बारे में बोला जाता है। जैसे वोकेशनल चॉइसेस क्या क्या होती हैं, लाइक डांस है, कंप्यूटर, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो वोकेशनल चॉइसेस के अंतर्गत आती हैं। तो यहाँ पर यही पूछा गया है कि ये बात जो है ये किस स्टेज में आती है। तो जो ये बात है ये टेंटेटिव चॉइस स्टेज में आती है। बी नंबर इसका करेक्ट आंसर है। कौन सा आंसर करेक्ट है? बी नंबर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिक्स नंबर है कि in which stage of Ginzberg theory of vocational choice the individual will develop personal values and begin to zero in on his optional, uh, sorry, optimal career choice। मतलब जो जिन्सबर्ग थ्योरी है इसके अकॉर्डिंग जो वोकेशनल चॉइस होती हैं जिसके अंदर एक इंडिविजुअल जो होता है इंडिविजुअल डेवलप कर सकता है अपनी पर्सनल वैल्यूज़ को। जैसे कि <clears throat> वो यहाँ पे लिखा हुआ है zero in on his optimal career choices, जैसे कि ज़ीरो से स्टार्ट करता है हर एक इंसान, है ना, जीरो से स्टार्ट कर करके अपना ऑप्टिमल करियर जो है वो सारी चीज़ें डिसाइडेड होती हैं, फिर अपनी पर्सनल वैल्यूज़ जो हैं उसको वो डेवलप करता है, ठीक है। तो जो पर्सनल वैल्यूज़ होती हैं उनको डेवलप करना स्टार्ट कर देता है। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं वो ये सारी चीज़ें, ये जो बात बोली गई है वो किस स्टेज में बोली गई है, क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो जो ये बात बोली गई है ये बोली गई है रियलिस्टिक चॉइस स्टेज में। कौन से स्टेज में? D number is the right answer. Next question है E G Williamson was the chief proponent of. E G Williamson was the chief proponent पूछे गए हैं किसके हैं, तो ये है इलेक्ट्रिक Counselling के। किसके हैं? इलेक्ट्रिक Counselling के, जो इजी विलियमसन है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर है कि the one who seek help in a counselling is called the. बोला गया है कि कौन होता है जो Counselling से हेल्प लेता है, Counselling से हेल्प कौन लेता है? जो काउंसलर होता है, काउंसलर क्या होता है, ये तो हेल्प अपना देता है, है ना, जो देता है।
जो देता है। काउंसलर क्या होता है? जो देता है। काउंसलिंग क्या होता है? जो Counselling लेता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर। और जो पेशेंट है, पेशेंट किसके पास होता है? डॉक्टर के पास। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? B number. Nine number question पूछा गया है कि the one who provides help in a counselling is called. अब देखिए मैंने आपको बताया था कि काउंसलर क्या करता है, प्रोवाइड करता है Counselling को, ये Counselling देता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा counsellor. B A number is the right answer. Therapist तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ये थेरेपिस्ट यहाँ पे नहीं होंगे। Counselling की बात आती है, काउंसलर से ही रिलेटेड होगा या काउंसलिंग से रिलेटेड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of stress provide the outlet to express our talent and energies and help us to pursue happiness. इसमें बोला गया है कि कौन सा टाइप का स्ट्रेस है, मतलब जो स्ट्रेस का टाइप कौन सा है जो आपको प्रोवाइड करता है कि आप अपने टैलेंट को एक्सप्रेस कर सकें, एनर्जी को एक्सप्रेस कर सकें और हेल्प कर सकें अपनी हैप्पीनेस को अपने तक आने में, है ना। तो ये चीज़ इस क्वेश्चन में पूछी जा सक पूछी गई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑस्ट्रेस। कौन सा? ऑस्ट्रेस। ऑस्ट्रेस जो है यही हमें एक, यही एक टाइप है जो हमें स्ट्रेस प्रोवाइड, मतलब ये एक स्ट्रेस का टाइप है जो हमें ये चीज़ करता है कि हम अपने टैलेंट को एक्सप्रेस करें, एनर्जी को दिखाएं और हेल्प कर सकें अपनी हैप्पीनेस को अपने तक आने में। आ गया समझ? तो ये हमारे कुछ इसके टेन क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट थे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होएंगे। मे बी फ़िलहाल तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, आपको सारे ही पढ़ने चाहिए। अगर कंफ्यूजन है तो पूछिएगा कमेंट बॉक्स में। मैंने कोशिश करी है फटाफट से बताऊं, एक्चुअली बहुत ज़्यादा थकावट हो रखी है तो कई कई क्वेश्चंस ऐसे हैं जहां पे कुछ गड़बड़ गड़बड़ हुआ है, मतलब बोलने में गड़बड़ गड़बड़ हुआ है, बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, लेकिन वही है कि बस कंटेंट बनाना है और आप तक प्रोवाइड कराना है, आप तक पहुँचाना है, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिएगा अपना, अच्छे से पढ़ाई करिए, घर पे रहिए, बाहर मत जाइए क्योंकि कोविड अभी पूरा ख़त्म नहीं हुआ है और बाहर जा रहे हैं तो अच्छे से अपने प्रिकॉशंस को यूज़ करिए। जितना भी टाइम बचा है बहुत अच्छे से, जो भी आप हमारी वीडियोज़ ही आप कंटिन्यू अगर देखते रहेंगे ना तो पक्का से आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा होगा। बस ये है कि अभी हम लोग को देखिए मैराथन क्लास, इसी वजह से मैराथन क्लासेस दी जा रही हैं जिससे कि टाइम आपके पास अभी, क्योंकि हम लोग का क्या है अभी हम लोगों को भी पढ़ना है, मेरा भी एग्ज़ाम है, आपको पता है मुझे भी एग्ज़ाम देना है, बट वही चीज़ें हैं कि जो भी हमारे ये इंपॉर्टेंट कंटेंट है ये आप तक कैसे पहुंचाया जाए। मैं तो पढ़ रही हूँ ठीक है, बट आपको भी मिले और आपका भी एग्ज़ाम अच्छा हो, बस यही चीज़ हम लोग सोचते हैं कि आप लोग की हेल्प हो पाए कैसे भी, है ना। तो सारे ही ऑप्शनल क्वेश्चंस देखिएगा, हमारे लेक्चर से ही पूछे जा सकते हैं क्वेश्चंस, हो सकता है होप सो ऐसा हो, क्योंकि आप लोगों ने अच्छे से वीडियोस देखे भी हैं, ये मुझे पता भी है। तो आप लोग मेहनत करते रहिए, आप लोग वीडियोस देखते रहिए। अगर कोई भी दिक्कत है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। अपना ध्यान रखिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, take care.